नमस्कार, RN Rasoi में आपका स्वागत है। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और मज़ेदार रेसिपी। और अगर आपने मेरा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए और मेरी रेसिपी को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए।
कभी भी आपका चाट खाने का मन करे तो आप इस कटोरी चाट को बना करके एंजॉय कीजिए। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है कटोरी चाट और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कटोरी चाट स्वादिष्ट सी।
तो कटोरी चाट बनाने के लिए हमने लिया है दो कटोरी मैदा। इसमें डालेंगे हम एक कटोरी सूजी। तो उसी कटोरी से नाप करके दो कटोरी मैदा है और एक कटोरी सूजी है। इसमें डाल देंगे हम नमक स्वाद के अनुसार। अब लेंगे हम oil. तो oil को हम बड़ी चम्मच से डालेंगे। तो oil हमें डालना है करीब तीन से चार बड़ी चम्मच। उससे क्या होगा, थोड़ा सा खस्ते हो जाएँगे और बहुत क्रिस्पी सी बनेगी कटोरी हमारी। अब इसको हम मिला देंगे oil को इसमें अच्छे से। और देखिएगा आप, इस तरह से हो जाना चाहिए, इतना इसमें oil डालना है हमें। तो अब इसमें हम पानी डाल करके इसका एक डो तैयार करेंगे। तो डो हमें थोड़ा सा इसका टाइट तैयार करना है ताकि वो आराम से बिल सके और कटोरी उसकी बन जाए। तो डो बन चुका है, दस मिनट के लिए रख देंगे इसको हम, रख करके सेट हो जाएगा जब तक। अब दस मिनट हो चुके हैं, अब इसमें से हम लोई तोड़ेंगे। तो देखिए आप कितनी बड़ी लोई तोड़ेंगे इसकी हम, इतनी बड़ी, थोड़ी सी बड़ी लोई लेंगे क्योंकि वो थोड़ी सी मोटी बनती है कटोरी, ज़्यादा पतली कटोरी नहीं बनाते हैं। तो इसको गोल करेंगे और चकले पर रख करके हम जितनी रोटी पराठे की लोई लेते हैं उतनी बड़ी लोई हम लेंगे। अब इसको हम बेलेंगे। तो थोड़ा सा इसको हमें मोटा बेलना है और पूड़ी के आकार का बेल देंगे। तो इसको हमने देखिए पूड़ी के बराबर का बेल लिया है। अब हम क्या करेंगे, एक गिलास लेंगे या कटोरी ले लीजिए आप। तो इसमें अब हम लगा देंगे तेल। तो ऐसे सब तरफ इसमें हम ग्रीस कर देंगे oil से इसको, ताकि छुड़ाने में इसमें कटोरी दिक्कत नहीं हो बिल्कुल भी। तो हमने तेल ऐसे लगा दिया है पूरे में। अब हम क्या करेंगे, ये बिली हुई पूड़ी लेंगे और इसको बिल्कुल बीचों बीच ऐसे रखेंगे, ऐसे बीच में रखेंगे इसको हम अच्छे से, और इसको सब तरफ ऐसे दबाते हुए इसको हम चिपका देंगे ऐसे। ये जो निकला हुआ है इसको मोड़ते जाएंगे इस तरह से, तो शेप इसकी बिल्कुल बराबर से आ जाएगी, कटोरी की तरह से बन जाएगी। बस इस तरह कर दिया है हमने इसे सब तरफ से, देखिए। और इसको हाथ से अच्छे से दबा करके चिपका देंगे ताकि उसमें डालने में एकदम से छूटे नहीं और इसकी शेप बन जाए। अब क्या करेंगे, इसको बराबर सा शेप देने के लिए इसको हम तो चाकू से इस तरह से इसको हम काटेंगे ताकि इसकी शेप एक बराबर से बिल्कुल आ जाए। तो ये थोड़ी सी छोटी बड़ी आपको दिख रही होगी, तो इस तरह से चाकू से हम काट देंगे तो बिल्कुल एक कटोरी की तरह से बिल्कुल बराबर शेप में हो जाएगी अपने आप। तो ये सब तरफ से हमने एक्स्ट्रा निकाल करके एक बराबर इसको कर दिया है।
बस अब इसको हम इसी तरह से बना लेंगे और अपनी कटोरी दूसरे गिलास में भी, ताकि एक ही बार में हम सेक सकें उसको। तो चलिए आपको हम एक और बना करके दिखाते हैं कि हमने किस तरह से बनाई थी कटोरी। तो गिलास में उसी प्रकार से हमने उसी तरह की गिलास में बिल्कुल हमने सेम ऑयल लगा दिया है और एक बिली हुई पूड़ी हमने उसके ऊपर बीचों बीच ऐसे रख दी है। तो अब चिपका करके उसको सब तरफ़ से और चाकू से एक्स्ट्रा इसका पार्ट हम निकाल दिया है। तो ऐसे दो कटोरी हमने बना ली है। देखिए अब हम क्या करेंगे, इसमें छेद करेंगे। तो चाकू से या फॉक से किसी से भी कर दीजिए, आप चाहें तो बेलते वक्त भी इसमें छेद कर सकते हैं, तो वो करने में ज़्यादा ईजी रहेगा। अगर नहीं हो पाए तो कोई बात नहीं, बाद में इसे कर दीजिए आप। तो इस छेद इसमें इसलिए कर रहे हैं इसमें ताकि इसको हम जब फ्राई करेंगे तो ये फूलेगी नहीं, और अगर नहीं करेंगे तो ये फूल जाएगी बीच में से, तो फिर कटोरी नहीं बन पाएगी, ना उसमें हम कोई सामग्री डाल पाएंगे। तो ऐसे दोनों में हमने इस तरह से फॉक से छेद कर दिए हैं। अच्छी तरह से कीजिएगा छेद, इसमें पूरे अंदर तक हो जाने चाहिए इसमें। और तेल हमने गरम करने पहले से रख दिया था कढ़ाई में, तो तेल थोड़ा ज़्यादा गर्म चाहिए उसके लिए। और गैस को बिल्कुल धीमा कर दिया है हमने। जिस तरह आप नमक पारे को सेकते हैं या मट्ठी को सेकते हैं, उसी तरह तेल हमें गर्म चाहिए। तो बहुत सावधानी से कपड़े से पकड़ लेंगे गिलास को, या किसी और ग्रिप से पकड़ लेंगे गिलास को हम, और उसमें ऐसे डाल देंगे। देखिए हम कपड़े से पकड़ के कर रहे हैं इसको अभी हम, और इसमें थोड़ी देर के लिए ऐसे पकड़े रहने देंगे। और कटोरी से बनाएंगे तो कटोरी आप डायरेक्ट उसमें डाल दीजिएगा, उसको आपको पकड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो अपने आप धीमे धीमे निकल जाएगी। देखिए इसमें भी अपने आप धीमे धीमे करके गिलास अभी छूट जाएगा, जैसे ही तेल इसके अंदर जाएगा। आप चाहे तो चम्मच से इसमें थोड़ा थोड़ा तेल डाल दीजिए और ये देख लीजिए अपने आप निकल गया है। अब वो सिकती रहेगी और इसमें अंदर भी तेल डालते हैं तो अंदर भी सिक जाएगी, या इसको पलट दीजिए। वो पलट दिए हमने, देखिए पीछे सिक चुकी है। अब दूसरा भी हम कटोरी देखिए डालना है उसमें और उसको भी इसी तरह से सेक रहे हैं। अभी गैस को तेज़ नहीं करना है हमें। तो ऐसे ग्रिप से पकड़ लिया जी वाला गिलास हमने, इसलिए पकड़ते हैं ताकि वो जले नहीं हो, टेढ़ा नहीं हो। टेढ़ा हो जाएगा तो निकालना मुश्किल होगा और उसमें ऑयल भर जाएगा गिलास में। तो ऐसे चम्मच से डाल करके इसके अंदर ऑयल में हम बिल्कुल सिक जाएगा अंदर से। बस अभी गिलास अपने आप छूट जाएगा, देख लीजिए बहुत ईजी निकल जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती करने में। बस ऐसे अंदर ऑयल डाल देंगे और दोनों तरफ इसको बिल्कुल क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेनी है हमें। तो ये वाली सिक चुकी है, अब इसको उल्टा कर देंगे हम। बस अब इसको हम उल्टा करके ही निकालेंगे ताकि अंदर भरा हुआ सारा ऑयल इसका निकल जाए। तो एक कटोरी सिक गई है, इसकी शेप देखिए आप कितनी बढ़िया आई है। अब दूसरी वाली भी सेक लेंगे उसी तरह से, तो दूसरी भी सिक गई है।
तो दोनों तरफ़ अच्छी तरह से इसको हम सुनहरा कर लेंगे और पूरा क्रिस्पी कर लेंगे तो इसको भी उल्टा करके ही निकाल लेंगे। इसी प्रकार से हम सारी कटोरी सेक के रख लेंगे। अब इसको सर्व कैसे करेंगे वो आपको हम दिखा रहे हैं। सबसे मज़ेदार इसको सर्व करना होता है। तो हमने उबले आलू लिए हैं, उसको छील कर छोटे छोटे पीसों में काट लिया है उबले आलू को। तो हम दोनों कटोरी में आलू करेंगे थोड़े थोड़े से पहले। तो करीब एक से डेढ़ चम्मच आलू कर देंगे इसमें हम। अब हमने लिए काबुली चने होते हैं तो काबुली चने को भिगो करके हमने एक सीटी में पाँच से छः घंटे के भिगो करके एक सीटी में इसको उबाल लिया था, नमक डाल करके। इसमें बेकिंग सोडा नहीं डाला है, क्योंकि हमें ज़्यादा नहीं गलाने हैं इसको, हमें बिल्कुल हल्के से बस गल जाने चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो इसमें हम डाल देंगे काबुली चने। इसकी जगह पे आप सफ़ेद वाली मटर भी ले लीजिए, कुछ भी जो आपकी इच्छा हो। तो हमने काबुली चने भी इसमें डाल दिए हैं। अब हम दही लेंगे। तो दही को हमने फेंट करके पहले से ही रख लिया था। दही को फेंट करके डालिएगा इसमें। तो अब इसमें दोनों में थोड़ा थोड़ा सा दही डाल देंगे। और चाहे दही में आप थोड़ी सी चीनी मिला सकते हैं। हमने दही भी डाल दिया इसमें। अब हम लेंगे चटनी। तो हरे धनिए की चटनी ली, हरे धनिए, हरी मिर्च की चटनी ली है हमने। तो इसमें चटनी भी हम डाल देंगे। जो नॉर्मल चटनी बनाते हैं हम, हरे धनिए, हरी मिर्च की, वो चटनी बनाइए, तो चटपटी कर लीजिएगा। अब डालेंगे इसमें मीठी चटनी। तो हमने मीठी चटनी बनाई है, इमली की और गुड़ और चीनी की। बहुत टेस्टी बनती है चटनी। चाट में हमेशा यही चटनी अच्छी लगती है। तो इसमें हम मीठी चटनी डाल देंगे। अब डालेंगे हम थोड़ा सा इसमें नमक। नमक डाल दिया है, काला नमक डाल देंगे। तो काला नमक भी डाल दिया इसमें हमने। अब डालेंगे हम लाल मिर्च पाउडर। तो जैसे आपको स्वाद चाहिए आप डालिएगा थोड़ा सा chaat masala. और अब डालेंगे इसमें भुना जीरा पाउडर। इससे टेस्ट भी अच्छा आता है भुना जीरा पाउडर से। तो सारे मसाले डाल दिए हमने इसमें थोड़े थोड़े। अब हमने प्याज को बारीक काट लिया था तो बारीक कटी प्याज भी डाल देंगे। अगर आपको प्याज कच्ची अच्छी लगती है तो आप डालिए काट के, नहीं तो आप बिना प्याज के भी इसको ऐसे ही बना सकते हैं, बढ़िया सी चाट इसकी। तो थोड़े से टमाटर भी मैंने काट करके रख लिए थे बारीक, टमाटर भी डाल देंगे। इसमें आप और भी बहुत सारी सामग्री डाल सकते हैं काट करके, जो भी आपको पसंद हो। अब थोड़ा सा दही फिर से ऊपर से डालेंगे। इसमें इस तरह से बार बार आप सब चीज़ डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो कटोरी जितनी बड़ी मन करे उतनी बड़ी आप बनाइए कटोरी को और इसमें इसी प्रकार सामग्री आप डालिए एक के ऊपर एक करके। अब थोड़ी मीठी चटनी भी डाल देंगे। तो हमने इसमें मीठी चटनी और डाल दी है दोबारा से। अब हम थोड़े से मटर और डाल देंगे जो छोले उबाले थे हमने, और थोड़ी सी खट्टी चटनी हरे धनिया वाली उसके ऊपर से और डाल देंगे।
हम थोड़ा सा इसमें दही ऊपर से और डाल देंगे। आप देखिए इस तरह से मैंने बार बार डाला है, इसी तरह से आप डालिएगा। चाट का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बहुत यमी चाट बनती है, यकीन मानिए आप। आप इसको ज़रूर बनाइएगा। इसमें क्या होता है कि हर उसमें आपको हर चीज़ का टेस्ट आएगा। अब थोड़े से मसाले और डाल देंगे इसमें हम ऊपर से, जैसे जीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, chaat masala और हमने थोड़ा सा काला नमक, तो सारे मसाले हमने डाल दिए हैं। हम क्या करेंगे, थोड़े से सेव लेंगे, जो नमकीन वाले सेव आते हैं, जो बेसन के होते हैं, बारीक वाले बोलेंगे, तो उसको ऊपर से डाल देंगे इस तरह से। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। थोड़ी सी प्याज और डाल देंगे और थोड़े से टमाटर भी और डाल देंगे। और लीजिए तैयार है हमारी टेस्टी सी चाट, कटोरी चाट। इसको बनाइए, एंजॉय कीजिए।